प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन में सुख समृद्धि और धन यश वैभव की चाह रखता है। धन अर्जित करने के लिए दिन रात मेहनत भी करता है, लेकिन फिर भी माँ लक्ष्मी उस पर अपनी कृपा नहीं करती। इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। कई बार आपकी कुछ गलतियां आपकी समस्याओं का कारण बन जाती है। आइए ज्योतिष के अनुसार जानते हैं ऐसे कारण जिनसे माँ लक्ष्मी रूठ जाती है। वैज्ञानिक तौर पर ज़्यादा देर तक सोना सेहत के लिए हिसाब से खराब माना गया है। वहीं ज्योतिष के अनुसार माँ लक्ष्मी ऐसे व्यक्ति से हमेशा अप्रसन्न रहती है जो देर रात तक जागता है और सुबह देर तक सोता है। ऐसे व्यक्ति को परिणाम स्वरूप धन की हानि होती रहती है। यदि धन कमा भी लेते हैं तो उसकी बचत नहीं कर पाते। वैज्ञानिक तौर पर गंदे कपड़े पहनना सेहत के लिए नुकसानदायक होता है। इससे त्वचा संबंधी रोग होते हैं। वहीं ज्योतिष के अनुसार भी गंदे कपड़े पहनने से माँ लक्ष्मी नाराज रहती है। ऐसे व्यक्ति के पास धन कभी नहीं टिकता, आर्थिक तंगी जीवन में बनी रहती है। यदि किसी व्यक्ति के घर में सुबह एवं शाम दोनों समय दीपदान नहीं किया जाता तो वहां माँ लक्ष्मी वास नहीं करती है। इसी कारण से पूरे परिवार को आर्थिक तंगी झेलनी पड़ती है। मान्यता के अनुसार जो लोग घर में दीपक जलाते हैं, माता लक्ष्मी उन पर जल्दी खुश हो जाती है और ऐसे लोगों पर हमेशा अपनी कृपा बनाए रखती है। कुछ लोग आलस व अन्य कारणों से समय पर घर की साफ सफाई नहीं करते, गंदे तरीके से रहते हैं। उन्हें कई बार समझाने पर भी समझ नहीं आती। ऐसे लोगों से माँ लक्ष्मी हमेशा नाराज रहती है और उनके घर में कभी निवास नहीं करती। माँ लक्ष्मी को साफ सफाई अत्यंत प्रिय है। जिस घर में साफ सफाई होती है वहाँ माँ लक्ष्मी रहना पसंद करती है। उस घर पर उनकी कृपा हमेशा बनी रहती है। घर का माहौल भी सकारात्मक रहता है। यदि आप भी धन प्राप्त करना चाहते हैं तो अपने घर को सदैव साफ रखना शुरू कर दीजिए। जो लोग साधारण बोलचाल में अपशब्दों का प्रयोग करते हैं, छोटी छोटी बात पर गुस्सा करते हैं और स्त्री से संबंधी गालियां देते हैं, माँ लक्ष्मी ऐसे लोगों से नाराज रहती है एवं समय समय पर उन्हें दंड देती है। इसलिए हर व्यक्ति को अपने गुस्से पर काबू रखना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार घर के मुख्य द्वार पर रोजाना हल्दी से स्वास्तिक बनाने से माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का यह मुख्य उपाय है। अगर आप स्वास्तिक बनाने के साथ ही घर के मुख्य द्वार पर रोजाना दीपक प्रज्वलित करते हैं तो यह आपके लिए लाभकारी रहेगा। हर दिन माँ लक्ष्मी की आरती करने से घर में माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार माँ लक्ष्मी की आरती और पूजा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। इस उपाय को करने से धन वर्षा के योग बनते हैं। रसोई की सफाई से भी माँ लक्ष्मी का संबंध है। माना जाता है कि रसोई के बर्तनों को रात में बिना धोए नहीं छोड़ा जाना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी क्रोधित हो जाती है और ऐसे घर में वह दूरी बनाए रखना ही पसंद करती है। ऐसी ही अच्छी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।